पिछले लेक्चेर पे हम लोगों ने reduce mass के concept को जाना था समानित द्रब्यमान वाली बात को हम लोग समझ गेते समानित द्रब्यमान पे आपने ये कहा था कि M जो लिए है हम लोगे उसकी जगा mu लेना पड़े mass of the electron जो लेते हैं आप उसकी जगा आपको समानित द्रब्यमान के concept को लेना पड़ेगा क्यों तो आपने कहा था nucleus जो रहता है उसका भी mass highlight है इसी base पे आपने जो mvr equals to energy by 2π कहा था उसको mu लगाया था आपने और energy के term को भी जब आप निकाले थे तो वहाँ mu introduce किये थे और उसी के base पे आपने कहा था rainbow constant की value को भी change करना पड़ेगा और अगर rainbow constant की value rainbow constant बदलेगा तो आप कहते हैं कि चुकि spectrum जो निकालते हैं हम लोग उसमें wave number नहीं निकालते हैं तरंग की संखय जो निकालते हैं वहाँ भी इसको use करते हैं RH को तो वह भी change होगा कहा था आपने तो आज हम लोग hydrogen के एक समिस्थानिक के बारे में बात करते हैं जिसको deuterium कहते हैं H2 लिखते हैं अंतर क्या है hydrogen और deuterium में तो आप कहते हैं यह hydrogen का समिस्थानिक होता है और इसके nucleus में एक proton और एक neutron होता है इसलिए यह जो deutron का atomic mass है वो hydrogen के atomic mass का approximately double होता है क्लियर है बार तो आज इसी deuterium के उपर या deuterium को heavy hydrogen के उपर discuss करने वाले है या heavy hydrogen के spectrum के उपर discuss करने वाले है deuterium का एक नाम heavy hydrogen भी है और यह आपके hydrogen का isotope है ठीक है यह hydrogen का isotope है ठीक और इसका जो nucleus होता है इसका जो nucleus होगा यह जो deuterium है इसका जो nucleus होता है इसका जो नाभिक होता है उसको deuteron कहते है इसका जो नाभिक होगा उसको deuteron कहेंगे ठीक है clear है और मैंने एक बात तो कहा है यह isotope है मतलब इसमे neutron एक proton एक है nucleus पे इसलिए इसका mass number आपके hydrogen के mass number का डबल है या approximately डबल है clear है बात अब मैं आपको यह बोलूँगा आप लोग rainbow constant देख लीजिए किसके लिए एक सीधा साथ बात करते हैं हम लोग यह rainbow constant है इसके लिए हमने कहा कि अगर infinitely large mass लेते हैं तब जाके हमारे पास R की value यह निकल के आता है हम लोग M यूज़ करते हैं लेकिन अगर finite mass का nucleus लेंगे आप आपका nuclear mass अगर finite होगा परिमित mass का होता है तो आप लोग कहते हैं इस M की जगा mu को यूज़ करेंगे और mu मतलब कितना होता है M mass of the electron mass of the nucleus mass of the electron mass of the nucleus इसी को अगर मैं deuterium के लिखूंगा तो कैसे लिखूंगा इसको mu d कह दूँगा और यहाँ M, M d कहना पड़ेगा M एक electron तो है लेकिन यहाँ nucleus पे एक neutron भी रहता है इसको मैं M, M base में d लिख दूँगा deuterium के लिए अगर लिख वाएंगे मेरे को आप तो na deuterium के लिए निखल वाएंगे तो mu d equals to M, M d by M plus M d कर सकते हैं ना, कर सकते हैं ना, तो इस base पे और इसको आपने easy करके ऐसा भी लिखा था mu equals to M by M plus M plus 1, clear है, अब अपने इस formula को R mu का जो formula निकलेगा यहाँ R mu का जो formula निकलेगा, इस M को हटाईए यहाँ से, यह M लिख रहेगा, 2 pi square e to the power 4 th cube 4 pi epsilon 0 का square into, यहाँ जो यह mu है ना, यह जो mu लिखे हैं आप, उसकी जगा इस value को fit कर दीजे ठीक, इस value को fit करेंगे तो पहले यह क्या आजाएगा, यहाँ पे यह M आएगा, clear है ना, कितना हो गया, R mu equals to 2 pi square e to the power 4, CH cube 4 pi epsilon 0 का square, M by M by capital M plus 1, clear है, clear है, और इसको फिर से अगर simple कर देंगे, इसको rearrange कर दीजी अगर, इसको rearrange कर देंगे, तो आपको यह मिलेगा, R mu equals to 2 pi square m e to the power 4, CH cube 4 pi epsilon 0 का square, यह वाला M को इधर लिख दिया है मैंने, M by capital M plus 1, clear है, आगे गए, तो यह जो value है, यह जो value है, यह पूरा, इस पूरे को आपने R कहा है, देख लिख दिया, इसके जगा मैंने R लिख दिया, तो यह जो R mu है, वो कितना होता है, R, 1 by M, M plus 1, किस में relation निकाल दिया मैंने, finite nuclear mass वाले case को, infinite nuclear mass वाले case के river constant को relate कर दिया है, इन दोनों को आपस में संबंधित कर दिया है, तो क्या मिला, देखे, अगर यहाँ पे आप hydrogen के case में R mu निकालेंगे, तो यह R by M E by M P plus 1 होगा, अगर यह किस के लिए कर रहे हैं हम लोग, hydrogen के लिए तो, clear है, और इसी को अगर deuterium के लिए करेंगे तो, यह M E, यहाँ तो M E रहेगा, लेकिन यहाँ M D plus 1 हो जाएगा, और अभी-अभी मैं आपको बोल रहा था, कि यह जो deuterium होता है न, यह hydrogen का isotope है, और इसके nucleus में एक neutron और एक proton होगा, इसलिए इसका mass number, hydrogen के mass number का अप्रॉक्ट डबल निकलेगा, ठीक, तो देखे, यह deuterium के लिए निकला, और यह hydrogen के लिए निकला, इस formula को जो आपने पिछले lecture पे इसको निकाला था, तो यहाँ R mu किसके लिए, इसको R D कर देते हैं, R by M E M D plus 1, और इसी को hydrogen के लिए अगर इसी formula को use करेंगे, तो आपको यह मिलेगा, ठीक है, अब इन दोनों equation को एक दूसरे से divide कर देजिए, R D by R H equals to 1 plus M by M H, 1 plus M by M D, R और R cancel हो जाएगा, क्योंकि दोनों के दोनों infinite math के लिए थे, खीक, तो यह बचा, अब एक काम कीजिए, M D की value to M H के equal होता है, इस value को यहाँ रखें, तो एक चीज़ यह भी clear हो गया, कि M D greater than M H है, M D का मान M H के मान से ज़्यादा है, है, और अगर M D का मान M H से ज़्यादा है, तो आप यह भी कहेंगे, कि R D का मान भी R H से ज़्यादा होगा, क्लियर है ना, clear है, तो अब हमारे पास यह वाला लॉजिक आ गया, कि अगर M D equals to 2 M H है, तो R D is greater than R H होगा, अब स्पेक्ट्रमी रेखाओं की संख्या या तरंग संख्या निकालते हैं, hydrogen atom का तो यह formula है, 1 by lambda H equals to R H, 1 by N1 square minus 1 by N2 square, यह formula आप लोग wave number बोलते हैं, तरंग की संख्या के लिए निकाले हैं, अगर इसी को मैं deuterium के लिए पूछू हूँ आपसे तो क्या बोलेंगी, भाई formula इसकी जगा, R H की जगा, R A D लिखिएगा, ठीके ना, R H की जगा, R A D लिखेंगे, और इन दोनों को अगर relate करें, इन दोनों को अगर divide कर दें, तो क्या आज जाएगा, देखिए, अगर इसको और इसको divide करेंगे, तो 1 by lambda H by 1 by lambda D होगा, lambda D उपर चला जाएगा, क्या आएगा, lambda D by R H, फिर यहाँ, R H by R A D और यह वाला नमबर और यह वाला नमबर, R H by R A D, दोनों के दोनों, तो एक काम करें क्या, एक काम करें क्या, value रखने वाला case बात करते हैं, तो यह वाला term तो cancel होना चीए न, तो इसको नहीं रखने हैं, तो कहने का मतलब, यह भी तो कड़ जाएगा, अगर इसको divide कर रहे हैं, तो यह वाला नमबर, इस वाले नमबर से कटा, क्या बचेगा, lambda D by lambda H equals to R H by R D, किस तम को नहीं दिखना, lambda D by lambda H equals to R H by R D, और चूकि आप जानते हैं, कि R D is greater than R H है, R D greater than R H है, तो lambda D less than lambda H होगा, अगर R D greater than R H है, तो आप यह कहेंगे, lambda D is less than lambda H होगा, क्या मतलब है इसका, इसका मतलब यह है कि Deuterium की जो spectrum ही रेखाए हैं, उसकी जो तरंगदेर्द है, वो hydrogen के corresponding spectrum ही रेखाओं की तरंगदेर्द से कम होंगी, ठीक, ठीक, और hydrogen और deuterium दोनों के जो परमाडु में एक ही electron है, क्योंकि दोनों एक दूसरे के isotope हैं, और वही एक electron नाभीक के चारोवर चक्कर लगा रहा है, इसलिए एक ही electron होने के कारण, nature of the spectrum, hydrogen और deuterium दोनों का सेम होगा, अंदर कहां पे आ रहा है, इस wavelength पे, तरंगदेर्द पे, इस प्रकार आपका लिखेंगे, इस प्रकार से हम ये देख रहे हैं, ये deuterium का spectrum, deuterium का spectrum, deuterium का वर्ण करम, hydrogen के spectrum के जैसा होता है, hydrogen का spectrum और deuterium का spectrum दोनों के दोनों एक जैसे हैं, लेकिन, ये जो deuterium की spectrum ही रिखाए हैं ना, उनका wavelength, hydrogen के spectrum ही जो रिखाए मिल रही हैं, उससे कुछ कम लंबाई की होगी, उससे कुछ छोटे होते हैं, ठीक है, जैसे मैं hydrogen H-alpha का wavelength है कर आप जाने ना, hydrogen H-alpha का wavelength होता है, वो approximately 6563 angstrom का होता है, उनका सुनिएगा, hydrogen के H-alpha spectrum का wavelength 6563 angstrom का होता है, जबकि deuterium का अगर आप देखें, deuterium का D-alpha अगर देखेंगे, उसका spectrum होता है 6561 angstrom, approximately 2 angstrom का difference देखता है, ठीक है, यह lecture था आपका deuterium का wavelength या spectrum of deuterium, ठीक है, इसको ध्यान से देखना है आपको, ठीक, thank you.